तो यार मेरे प्यारे भैया लोग, मेरे प्यारे बच्चा, आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत ही बहुत ही अच्छी तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे और बहुत ही शानदार होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। तो चलिए आज हम आपको अच्छी तरीके से बताने वाले हैं यहाँ पर कक्षा बारह UP Board 2024, जो बच्चे हमारे इस 2024 बोर्ड में पेपर देना चाहते हैं ना, Chemistry रसायन विज्ञान, इसमें मैं उन्हीं प्रश्नों की बात करूंगा जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो कक्षा बारह की बात करेंगे, रसायन विज्ञान पूरी किताब से जो 95% जो आपके प्रश्न जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ना, वो 95% जाने वाले प्रश्नों की मैं यहाँ पर आज चर्चा करने वाला हूँ। तो सभी लोग क्या करेंगे, video को एक बार लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। साथ ही साथ मेरे प्यारे भैया लोग, आप सभी लोग video को ज़रूर शेयर करिएगा और, और लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा ही मत। चलिए स्टार्ट करते हैं video को और एकदम बेहतरीन तरीके से हम आपको बताते हैं। अगर मैं प्रश्नों की बात करूं तो पहला प्रश्न देखिए आपके सामने है, कुछ स्क्रीन के सामने, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। निम्न में से न्यूनतम हिमांक वाला विलयन कौन सा है? ऐसा कौन सा विलयन है जो न्यूनतम हिमांक वाला विलयन है? तो ऐसा कौन सा विलयन है जो न्यूनतम हिमांक वाला विलयन है? तो चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, potassium sulphate, sodium chloride, glucose और यूरिया। तो आंसर की बात करें क्या हो जाएगा, पोटेशियम सल्फेट आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। फिर चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। चलिए इसकी बात कर लेते हैं और आपको अच्छी तरीके से बताने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना। देखिए ये क्वेश्चन आपके बहुत बार पूछा गया प्रश्न है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए, ठीक है ना। क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक विलयन में 40 ग्राम NaOH को, किसको, मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है विलयन है, उसमें हम क्या कर रहे हैं 40 ग्राम NaOH को 500 ml जल में घोला गया। कितने जल में, 500 ml जल में घोला गया है। इसकी मोलरता एवं नॉर्मलता की गणना कीजिए। किसकी गणना करना है, मोलरता एवं नॉर्मलता की गणना करना है। अब देखिए एक विलयन है, विलयन में क्या है, 40 ग्राम NaOH है, इसको हम किस में घोल रहे हैं, 500 ml जल में घोल रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा जो हमारा NaOH है ना मेरे प्यारे भैया लोग, वो क्या है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो जो हमारा NaOH है वो क्या है, वो हमारा क्या है, विलेय है, ठीक है ना। नहीं, वि, वि, अ, क्या है हमारा, विलायक है, ठीक है ना। क्या है हमारा विल, देखिए एक विलेय होता है, एक विलायक होता है। तो जिसमें चीजें घुलती हैं वो हमारा क्या होता है, विलायक होता है। और जो चीजों को अपने पर घोल करके, अ, अपने अंदर समाहित कर लेता है उसे हम क्या कहते हैं, विलायक कहते हैं, ठीक है ना। तो कहने का मतलब NaOH क्या है, हमारा विलेय है, और 500 ग्राम जो ml जो जल है ना वो विलायक है, ठीक है ना। वो क्या है, विलायक।
तो वो क्या है हमारा, वो हमारा क्या है, विलायक है। तो ध्यान दीजिएगा, अब इसी हमारा सोल्यूशन बना, मतलब इसमें हम 500 ml जल में हम जब 40 ग्राम NaOH को मिला रहे हैं तो हमें एक सोल्यूशन मिलता है। तो विलयन की मोलरता क्या होती है, फार्मूला क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। NaOH के मोलों की संख्या क्या कर रहा है, NaOH के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन लीटर में, ठीक है, किसमें, विलयन का आयतन लीटर में, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर जो विलयन के मोलों की संख्या है 40 बटे 40, भार बटे अणुभार, विलयन के मोलों की संख्या भार बटे अणुभार, और 500 ml है, ml को लीटर में बदलेंगे तो 500 बटे 1000 लीटर आपका हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 40 बटे 40 बटे 500 बटे 1000, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा 10 बटे 5, यानी कि 2 मोल आपका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 2 मोल आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, तो ये आपको प्रश्न कुल मिलाकर समझ में आया कि नहीं समझ में आया, आप सभी लोग जरूर जवाब दीजिएगा, ठीक है ना। तो ये बहुत ही सिंपल से प्रश्न होते हैं, इसको अच्छी तरीके से समझना होता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न क्या कह रहा है कि विशिष्ट चालकता से क्या तात्पर्य है, किससे, विशिष्ट चालकता से क्या तात्पर्य है, इसका मात्रक क्या होगा, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, विशिष्ट चालकता से क्या तात्पर्य है, इसका मात्रक क्या होगा। तो ध्यान दीजिएगा, किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कर रहा है, किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को उस चालक की विशिष्ट चालकता कहते हैं। क्या कहते हैं, उस चालक के विशिष्ट चालकता कहते हैं या केवल चालकता कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, किसी चालक के, मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है, कंडक्टर है, उस चालक का जो विशिष्ट प्रतिरोध का जो व्युत्क्रम होगा ना, उस चालक की विशिष्ट चालकता या केवल चालकता कहलाती है। इसे ग्रीक अक्षर कप्पा से निरूपित किया जाता है। ग्रीक अक्षर किससे, कप्पा से निरूपित किया, यानी के बराबर वन अपान रो, ठीक है ना। तो विशिष्ट चालकता के मात्रक क्या होते हैं, ओम इनवर्स, सेंटीमीटर इनवर्स या ओम की पावर माइनस वन या सेंटीमीटर के सेंटी सेमी की पावर माइनस वन या सीमेंस सेमी की पावर माइनस वन होता है। ठीक, ये आपका हो जाएगा। फोर नंबर की बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, शून्य कोट की अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, किससे, शून्य कोट की अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, उदाहरण द्वारा समझाइए। ठीक, इसके वेग स्थिरांक का व्यंजक लिखिए। क्या लिखना है इसका, वेग स्थिरांक का व्यंजक लिखना है। तो शून्य कोट की अभिक्रिया क्या होती है, वह अभिक्रिया जिसकी प्रगति में अभिकारक के किसी भी अणु का सांद्रण परिवर्तित नहीं होता है। वह अभिक्रिया जिसकी प्रगति में अभिकारक के किसी भी अणु का सांद्रण परिवर्तित नहीं होता है, अर्थात जिसका वेग अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, शून्य कोट की अभिक्रिया कहलाती है।
ठीक, कहने का मतलब कि वह अभिक्रिया जिसकी प्रगति में अभिकारक के किसी भी अणु का सांद्रण परिवर्तन नहीं होता है, मतलब इधर जो सांद्रण है इधर भी आपका सांद्रण वही देखने को मिलेगा। ठीक, और अर्थात जिसका वेग अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता, जिसका वेग किस पर निर्भर नहीं करेगा, अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है और शून्य कोट की अभिक्रिया कहलाती है। तो ए बराबर क्या हो जाएगा, बी प्लस सी। इसका वेग क्या हो जाएगा, वेग is directly proportional to A की पावर जीरो हो तो शून्य कोट की अभिक्रिया होगी। क्या होगी यह, शून्य कोट की अभिक्रिया होगी। ठीक है ना। उदाहरण तौर पर देखिए, ध्यान दीजिएगा, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, किसकी उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में H2 व Cl2 का संयोग, किसका, H2 व Cl2 का संयोग जब करते हैं तो H2 plus Cl2 सूर्य का प्रकाश बराबर क्या हो जाएगा, 2HCl। क्या हो जाएगा, 2HCl। ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। चलिए अब ध्यान दीजिएगा, शून्य कोट की वेग स्थिरांक का व्यंजक क्या हो जाएगा, शून्य कोट की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का जो व्यंजक होता है यक्स बराबर के टी है, जहां यक्स क्या है, अभिकारक ए की वह मात्रा है जो टी समय में अभिक्रिया कराती है और के अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है। क्या है, अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा क्या करा है, संक्रमण तत्व धात्विक लक्षण क्यों प्रदर्शित करते हैं। जो संक्रमण तत्व होते हैं ना, वह धात्विक लक्षण क्यों प्रदर्शित करते हैं, ये आपको बताना है। ठीक है ना, तो ध्यान दीजिएगा, संक्रमण तत्व धात्विक लक्षण प्रदर्शित करते हैं क्योंकि उनकी आयनन ऊर्जाएं निम्न होती हैं। उनकी जो आयनन ऊर्जाएं होती हैं क्या होती हैं, निम्न होती हैं, कम होती हैं, तथा इनके बाह्यतम कोश में अनेक रिक्त कक्षक भी उपस्थित होते हैं। इनके जो बाह्यतम कोश है ना, इसमें अनेक जो रिक्त कक्षक हैं वो उपस्थित होते हैं। ये कारक उनमें धात्विक आबंधों के निर्माण में सहायता करते हैं। जो कारक होते हैं ना, ये जो, ये जो कारक होते हैं उनमें क्या होते हैं, धात्विक आबंधों के निर्माण में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे तो संक्रमण तत्वों में जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति अधिक क्यों होती है। जो संक्रमण तत्व होते हैं उसमें जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति क्यों होती है, ये आपको बताना है। तो ध्यान दीजिएगा, संक्रमण तत्वों में जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति निम्नलिखित कारकों से अधिक होती है। कौन कौन से कारक, ध्यान दीजिएगा, ऐसे कौन से कारक हैं कि जो जिससे संक्रमण तत्व जो हमारे होते हैं ना, उनमें जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति अधिक होती है। तो पहला नंबर क्या है, धातु आयनों का छोटा आकार होना। किसका, धातु आयनों का छोटा आकार होना। दूसरा नंबर, धातु आयनों का उच्च नाभिकीय आवेश। जो धातु आयन होते हैं उनके उच्च नाभिकीय आवेश। ठीक, लिगैंड द्वारा प्रदान किए गए इलेक्ट्रॉनों के एकाकी युग्मों को ग्रहण करने के लिए उपयुक्त ऊर्जा के रिक्त डी कक्षकों की प्राप्यता, मतलब इसमें क्या होते हैं, अधिक डी कक्षक आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी दो लैंथेनाइड तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखकर उसकी ऑक्सीकरण अवस्थाएँ भी लिखिए। ठीक, तो चलिए इसको लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा। सीरियम की बात करेंगे Z fifty eight, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का क्या होता है, four F one, five D one, six S two. तो जो इसकी ऑक्सीकरण अवस्थाएँ होती हैं कितनी होती हैं, तीन और चार होती हैं। कितनी होती हैं, तीन और चार होती हैं। ठीक, चलिए इटरबियम की बात करेंगे, Z बराबर सेवेंटी आपका हो जाएगा, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा फोर एफ फोर्टीन और सिक्स एस टू आपका हो जाएगा। इसकी ऑक्सीकरण अवस्था कितनी हो जाएगी, अगर ध्यान दीजिएगा, अगर अंतिम इलेक्ट्रॉन, देखिए एस पी डी, ठीक है ना, एस पी डी, इसका अंतिम इलेक्ट्रॉन डी कक्षा में, अगर एस पी डी एफ चार कक्षाएँ हमारी होती हैं, इसी में इलेक्ट्रॉन भरे हुए होते हैं। तो एस कक्षा के लिए अगर देखेंगे तो दो लिखेंगे, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, और अगर पी कक्षा के लिए देखेंगे तो तीन, और डी कक्षा के लिए चार, और एफ कक्षा के लिए पांच, ठीक है ना। तो इसमें क्या होगा, देखिए इसमें तीन, इसमें इसके लिए क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और एफ के लिए क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। इस तरीके से इसमें देखिए ध्यान दीजिएगा, एफ में ध्यान दीजिएगा सिक्स एस टू, ठीक है ना, यहाँ पर दो और तीन आपको ऑक्सीकरण अवस्थाएँ देखने को मिलेगी, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। तो चलिए कुछ और प्रश्नों की बात कर लेते हैं, कुछ और प्रश्नों की चर्चा कर लेते हैं और आपको एकदम बेहतरीन तरीके से बताने का प्रयास करते हैं। ध्यान दीजिएगा, सिल्वर नाइट्रेट के घोल में, किसमें, सिल्वर नाइट्रेट के घोल में कॉपर की छड़ डालने पर, जो सिल्वर नाइट्रेट का जो घोल है हमारे पास ना, इसमें हम क्या करेंगे, कॉपर की छड़ डाल देंगे तो वह नीला क्यों हो जाता है, वह नीला क्यों हो जाता है, ये आपको बताना है। तो वैद्युत रासायनिक श्रेणी का प्रत्येक तत्व, जो वैद्युत रासायनिक श्रेणी का जो प्रत्येक तत्व है, अपने से नीचे स्थित तत्वों को उसके विलयन से विस्थापित कर सकता है। मतलब जो विद्युत रासायनिक श्रेणी होती है ना, उसमें क्या होता है, प्रत्येक तत्व जो होता है अपने से नीचे स्थित तत्वों को उसके विलयन से विस्थापित कर सकता है। श्रेणी में Cu का स्थान Ag से ऊपर है, जो श्रेणी है ना, श्रेणी जो है उसमें Cu का जो स्थान है Ag से ऊपर है, अतः यह AgNO3 से निम्नलिखित क्रिया देगा। कौन सी क्रिया देगा, ध्यान दीजिएगा, Cu plus two A G N O three, ध्यान से समझिएगा और इसको लिख लीजिएगा मेरे प्यारे भैया लोग, C U plus two A G N O three और क्या हो जाएगा, C U plus plus two N O three minus plus two A G आपका हो जाएगा। इस प्रकार विलयन में क्यूप्रिक अम्ल सी यू प्लस टू विद्यमान होने से विलयन का रंग नीला हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जो विलयन का रंग है वो नीला हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कर रहा है, किसी सेल के वैद्युत वाहक बल से क्या तात्पर्य है, क्या कर रहा है, किसी सेल के वैद्युत वाहक बल से क्या तात्पर्य है ये आपको बताना है। तो किसी सेल के इलेक्ट्रोडों के इलेक्ट्रोड विभवों में क्या कर रहा है, किसी सेल के इलेक्ट्रोडों के इलेक्ट्रोड विभवों में वह अंतर जब सेल में परिपथ में कोई विद्युत धारा नहीं बहती है तो सेल का विद्युत वाहक बल कहलाता है। ध्यान दीजिएगा, जो किसी सेल के वैद्युत वाहक बल से क्या तात्पर्य है ये आपको बताना है। तो ध्यान दीजिएगा, किसी सेल के इलेक्ट्रोडों के इलेक्ट्रोड विभवों में, ठीक, जो हमारे पास इलेक्ट्रोड है सेल का और उसके इलेक्ट्रोड विभवों में वह अंतर जब सेल से परिपथ में कोई विद्युत धारा नहीं बहती है तो सेल का वैद्युत वाहक बल कहलाता है। फैराडे का विद्युत अपघटन नियम की बात करेंगे। फैराडे का विद्युत अपघटन नियम क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। फैराडे का विद्युत अपघटन प्रथम का प्रथम नियम लिखिए। इस नियम के अनुसार विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में, किसमें, इस नियम के अनुसार विद्युत अपघटन की प्रक्रिया में किसी इलेक्ट्रोड विशेष पर, किस पर, किसी इलेक्ट्रोड विशेष पर मुक्त अथवा एकत्रित पदार्थ का द्रव्यमान विलयन में प्रवाहित की गई विद्युत मात्रा के कुल, ध्यान दीजिएगा, विद्युत मात्रा, विद्युत मात्रा के समानुपाती होती है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन देखिए, फैराडे के, फैराडे के विद्युत अपघटन का द्वितीय नियम आपको लिखना है। किसका, फैराडे का जो विद्युत द्वितीय नियम है, क्या है, अपघटन का जो द्वितीय नियम है वो आपको लिखना है। तो इस नियम के अनुसार क्या हो जाएगा, जब श्रेणी क्रम में जुड़े, किसमें, जब श्रेणी क्रम में जुड़े, श्रेणी क्रम आप लोग समझ रहे हैं, श्रेणी क्रम और समांतर क्रम वो दो चीजें होती हैं, आपको हम बता दें। अगर श्रेणी क्रम में होगा तो यहाँ से, मतलब श्रेणी क्रम में होता है ऐसे जुड़े रहेंगे, ठीक। अगर यही समांतर क्रम में जुड़ा रहेगा तो एक यहाँ रहेगा और एक यहाँ रहेगा, ठीक, और ये आपका ऐसे क्या बन जाएगा, समांतर क्रम बन जाएगा। ये हमारा ए पॉइंट है, ये हमारा बी पॉइंट है, ये हमारा ए पॉइंट है और ये हमारा बी पॉइंट है, ठीक। ये आपका क्या हो जाएगा, श्रेणी हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, समांतर हो जाएगा, ठीक। समझ में आया? चलिए, तो इस नियम के अनुसार क्या हो जाएगा, जब श्रेणी क्रम में जुड़े विद्युत अपघट्यों के विलयनों में, किसमें, विद्युत अपघट्यों के विलयनों में समान मात्रा में विद्युत प्रवाहित की जाती है, किसमें, समान मात्रा में जब विद्युत प्रवाहित की जाती है तो इलेक्ट्रोडों पर मुक्त या एकत्रित पदार्थों के द्रव्यमान उनके तुल्यांक भारों के समानुपाती होते हैं। क्या होते हैं, उनके तुल्यांक भारों के समानुपाती होते हैं, यानी W1 is directly proportional to E1 व W2 is directly proportional to E2, यानी कि W1 अपान E1 बराबर W2 अपान E2 बराबर W3 अपान E3 आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए वैद्युत अपघटन की क्रियाविधि उपयुक्त उदाहरण द्वारा आपको समझाना है, तो ध्यान दीजिएगा। वैद्युत अपघटन की जो क्रियाविधि है उसको आपको समझाना है, उपयुक्त उदाहरण द्वारा आपको समझाना है। तो किसी विद्युत अपघट्य का विद्युत धारा क्या, किसी विद्युत अपघट्य का विद्युत धारा द्वारा अपघटन विद्युत अपघटन कहलाता है। ठीक, किसी विद्युत अपघट्य का विद्युत धारा द्वारा अपघटन विद्युत अपघटन कहलाता है। हमारे पास कोई क्या है, विद्युत अपघट्य है, जैसे N A C L, H C L, N A two S O four, ये हमारे क्या हैं, विद्युत अपघट्य होते हैं। विद्युत अपघट्य वे होते हैं जो एन प्लस यानी प्लस और माइनस आयन में टूट जाएं, ठीक है ना। तो विद्युत अपघट्य का विद्युत धारा द्वारा अपघटन विद्युत अपघट्य कहलाता है। उदाहरण तौर पर गलित सोडियम क्लोराइड में, किसमें, गलित सोडियम क्लोराइड में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह सोडियम और क्लोरीन में अपघटित हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल तौर पर मैं आपको समझा रहा हूं, जैसे गलित सोडियम क्लोराइड हमारे पास है एन ए सी एल, जिसे आप कहते हैं सोडियम क्लोराइड, ठीक है ना। तो गलित का मतलब क्या हुआ, ये मिला हुआ है, ठीक है ना, गलित है ये। तो विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह सोडियम और क्लोरीन में क्या हो जाएगा, अपघटित हो जाएगा। जब इसको हम क्या करेंगे, जल में घोल देंगे, गला गला कर रखेंगे और इसमें धारा प्रवाहित करेंगे इलेक्ट्रोड के द्वारा, तो ये एन ए प्लस और सी एल माइनस में टूट जाएगा। ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे आपको बताते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कोलराउश का नियम क्या है? कोलराउश का नियम क्या है ये आपको बताना है और बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है, ठीक है ना मेरे प्यारे भैया लोग। तो इसको ध्यान से समझिएगा और अच्छी तरीके से पढ़ने का प्रयास करिएगा, ठीक है ना। क्या कह रहा है, इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघट्य की अनंत तनुता पर चालकता, क्या कह रहा है, किसी विद्युत अपघट्य की अनंत तनुता पर जो चालकता है इसके धन आयनों तथा ऋण आयनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है। ध्यान दीजिएगा क्या कह रहा है, इस नियम के अनुसार क्या होता है, किसी विद्युत अपघट्य की अनंत तनुता पर जो चालकता होती है, जो अनंत तनुता पर जो चालकता होती है इसके धन आयनों तथा ऋण आयनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है। यदि प्रत्येक चालकता पद को विद्युत अपघट्य का सूत्र में उपस्थित संगत आयनों की संख्या को गुणा किया जाए तो ध्यान दीजिएगा मोल इन इनफाइनाइट एम एच सी एल बराबर इनफाइनाइट एच प्लस और इनफाइनाइट यानी कि lambda infinite C L minus आपका हो जाएगा। ठीक, ये आपको लिख देना है। कोलराउश के नियम के अनुप्रयोग की बात करेंगे, अनंत तनुता पर जो दुर्बल विद्युत अपघट्य की जो मोलर चालकता ज्ञात करना, इसमें क्या होता है, अनंत तनुता पर दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता ज्ञात करना।
दुर्बल वैद्युत अपघट्टियों के वियोजन की गणना करना। क्या करना? दुर्बल वैद्युत अपघट्टियों के वियोजन की मात्रा की गणना करना, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा क्या होता है, विद्युत लेपन को उदाहरण द्वारा संक्षेप में समझाइए। किसको समझाना है? विद्युत लेपन को उदाहरण द्वारा संक्षेप में आपको समझाना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, विद्युत अपघटन द्वारा, किसके द्वारा? विद्युत अपघटन द्वारा कम सक्रिय धातु की कलई, क्या? विद्युत अपघटन द्वारा कम सक्रिय धातु की जो कलई होती है अधिक सक्रिय धातु पर चढ़ाई जाती है, ठीक है ना। तो जो कम सक्रिय वाली धातु होती है उस पर क्या होता है, उस पर अधिक सक्रिय वाली जो धातु होती है उसका जो पेंट होता है वो चढ़ाया जाता है, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा। चलिए कुछ हम बहुविकल्पी प्रश्नों की बात कर लेते हैं जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं और इसका आप लोग आंसर जरूर दीजिएगा। शून्य कोट की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मात्रक क्या होता है? शून्य कोट की अभिक्रिया के लिए जो वेग स्थिरांक का मात्रक होता है वह क्या होता है? तो चार ऑप्शन आपको दिखेगा, ए लीटर सेकेंड की power minus one, B litre mole की पावर माइनस वन सेकेंड की power minus one, C mole litre की पावर माइनस वन सेकेंड की पावर माइनस वन या मोल सेकेंड की पावर माइनस वन। तो यहाँ पर आंसर की बात करेंगे मेरे प्यारे भैया लोग, अगर इसके आंसर की बात करेंगे आप लोग क्या कहेंगे? कहेंगे मोल लीटर की पावर माइनस वन सेकेंड की पावर माइनस वन होता है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर क्या होगा? बढ़ेगा या घटेगा या अपरिवर्तित रहेगा या नन ऑफ these रहेगा। तो यहाँ पर अगर हम मैं बात करूं वेग स्थिरांक की बात करेंगे तो वेग स्थिरांक अगर हम बढ़ाएंगे तो क्या होगा, उसका जो ताप होगा यानी वेग स्थिरांक ताप अगर हम बढ़ाएंगे तो वेग स्थिरांक का मान क्या होगा, वो हमेशा क्या होता है, बढ़ता है। मेरे प्यारे भैया लोग क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है ना। आप आंसर लिख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी कोट की अभिक्रिया के लिए, किस कोट की अभिक्रिया के लिए वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई समान होती है? तो किस अभिक्रिया के लिए, तो ध्यान दीजिएगा, शून्य कोट की अभिक्रिया के लिए, द्वितीय कोट की अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोट की अभिक्रिया के लिए या तृतीय कोट की अभिक्रिया के लिए। तो आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा, शून्य कोट की अभिक्रिया के लिए क्या होगा, वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई का मान क्या होता है, समान होता है। प्रथम कोट की अभिक्रिया की बात करेंगे, प्रथम कोट की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई क्या होती है, प्रथम कोट की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई क्या होती है, मोल लीटर की पावर माइनस वन सेकेंड की पावर माइनस वन या सेकेंड की पावर माइनस वन या मोल लीटर सेकेंड की पावर माइनस वन या मोल की पावर माइनस वन लीटर की पावर माइनस वन सेकेंड। तो आंसर की बात करेंगे मेरे प्यारे भैया लोग, इसका आंसर आप लोग क्या कहेंगे, इसका आंसर आप लोग कहेंगे, क्या कहेंगे मेरे प्यारे भैया लोग, सेकेंड की पावर माइनस वन। क्या होता है, सेकेंड की पावर माइनस वन होता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए आपके लिए क्या है, निम्नलिखित में अनुचुंबकीय यौगिक है। निम्नलिखित में कौन ऐसा है जो अनुचुंबकीय यौगिक है, ये आपको बताना है। तो ध्यान दीजिएगा, C U C L, A G N O three, F E S O four और Z N C L two. तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर हम बात करें तो निम्नलिखित में जो अनुचुंबकीय यौगिक है वह कौन सा होता है, एफ ई एस ओ फोर। क्या होता है, एफ ई एस ओ फोर आपका होता है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्न में अनुचुंबकीय आयन कौन सा है। निम्न में जो अनुचुंबकीय आयन है वह कौन सा होता है, जेड एन टू प्लस या एन आई टू प्लस या सी यू प्लस या ए जी प्लस। तो आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा, एन आई टू प्लस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन आई टू प्लस आपका हो जाएगा, ठीक है ना। ये आप लिख लीजिएगा। निम्न में रंगहीन आयन कौन सा है, ऐसा कौन सा आयन है मेरे प्यारे भैया लोग जो रंगहीन आयन होता है आपका, ठीक है ना। तो आप क्या कहेंगे, सी यू प्लस होगा, सी यू टू प्लस होगा, एन आई टू प्लस होगा या एफ ई प्लस थ्री होगा। तो आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चा लोग, मेरे प्यारे भैया लोग, सी यू प्लस आपका हो जाएगा, ठीक है ना। निम्न तत्वों में लैंथेनाइड तत्व है, निम्नलिखित तत्वों में जो लैंथेनाइड तत्व होता है वह कौन सा तत्व होता है, रेडियम, सीरियम, एक्टिनियम या जेड आर। तो आंसर की बात करेंगे क्या हो जाएगा, सी ई यानी सीरियम आपका क्या हो जाएगा, एक लैंथेनाइड तत्व आपका हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा आयन ऐसा है जो उपसहसंयोजन यौगिक नहीं बनाता है? तो N A plus, C R two plus, C O two plus या सी आर प्लस थ्री। तो आंसर क्या हो जाएगा, एन ए प्लस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा, हैलोफॉर्म किसके ट्राई हैलोजन व्युत्पन्न है? जो हैलोफॉर्म होते हैं वो किसके ट्राई हैलोजन व्युत्पन्न होते हैं, ये आपको बताना है। तो ध्यान दीजिएगा, जो हैलोफॉर्म होते हैं वो किसके ट्राई हैलोजन व्युत्पन्न होते हैं, तो किसके होते हैं, मेथेन के। किसके होते हैं, मेथेन के होते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित अभिक्रिया C six H six plus C L two, आप सूर्य का प्रकाश है, इसमें उत्पाद क्या बनेगा, तो C six H five C L या O C six H four C L two या C six H six C L six या P C six H four. तो आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा, C six H six C L six आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए, ठीक है ना। क्या कह रहा है, लैंथेनाइड तत्वों के दो उदाहरण दीजिए, इनके दो मुख्य उपयोग भी आपको लिखना है। तो ध्यान दीजिएगा, पहला ऑप्शन, पहला आपका आंसर सीरियम, दूसरा यूरेनियम, ठीक है ना, यूरेनियम, और तीसरा यूरोनियम क्या है? यूरेनियम नहीं है, ये हमारा यूरोनियम है, ईयू, जिसे यूरेनियम का तो यू होता है नाइनटी थर्टी, ठीक है ना, ये आपका हो जाएगा। टर्बियम टीबी। उपयोग की बात करेंगे, उपयोग देखिए ध्यान दीजिएगा। सीरियम, सीरियम ताप तथा पराबैंगनी प्रकाश दोनों का अवशोषण करता है। जो सीरियम होता है ना, वो ताप तथा पराबैंगनी प्रकाश दोनों का अवशोषण करता है, अतः इसका उपयोग चश्मे बनाने में किया जाता है। जो सीरियम होता है ये ताप तथा पराबैंगनी प्रकाश दोनों का अवशोषण करता है तथा अतः इसका उपयोग जो होता है चश्मे बनाने में किया जाता है। क्या किया जाता है? चश्मे बनाने में किया जाता है, ठीक है ना। अगले कुछ अगला देखिए इसमें क्या दे रहा है, पेट्रोलियम पदार्थों के भंजन के लिए सीरियम फास्फेट का उपयोग किया जाता है। किसका? पेट्रोलियम पदार्थों के भंजन के लिए सीरियम फास्फेट का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो ये आपके लिए हो जाएगा। गैस मेंटल बनाने और ग्लास पॉलिश करने में सीरिया यानी सी ई सी टू का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन देखिए, उपसहसंयोजन संख्या को परिभाषित कीजिए। किसको करना है मेरे प्यारे भैया लोग? उपसहसंयोजन संख्या को परिभाषित करना है। तो संकुल यौगिकों में केंद्रीय धातु उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है? संकुल यौगिकों में केंद्रीय धातु के द्वारा लिगेंड के साथ बनाए गए उपसहसंयोजक आबंधों की संख्या धातु की उपसहसंयोजन संख्या कहलाती है। तो ये आपके लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न थे मेरे प्यारे भैया लोग। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।